इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Colsenat 3.75 oral suspension mango sugar free का इस्तेमाल आपके खून में हाई कोलेस्ट्रॉल का इलाज करने के लिए किया जाता है। यह शरीर से बाइल एसिड हटाकर काम करता है। इस दवा का इस्तेमाल कम वसा वाली अन्य दवाओं और आहार के साथ किया जा सकता है। Colsenat 3.75 oral suspension mango sugar free को डॉक्टर द्वारा सलाह दी गई खुराक और अवधि के अनुसार भोजन के साथ लिया जाता है। Dose आपकी कंडीशन और दवा के प्रति आपके रिस्पॉन्स पर निर्भर करेगी। डॉक्टर द्वारा निर्धारित अवधि तक इस दवा का सेवन जारी रखें। अगर आप इलाज को जल्दी रोकते हैं तो आपके लक्षण वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिति और भी खराब हो सकती है। डॉक्टर को आपके द्वारा ली जाने वाली अन्य सभी दवाओं के बारे में बता दें, क्योंकि इनमें से कुछ इस दवा को प्रभावित कर सकती हैं या इस दवा का प्रभाव उन पर पड़ सकता है। सबसे सामान्य साइड इफ़ेक्ट कब्ज, अपच और मिचली आना है। इनमें से अधिकांश अस्थायी होते हैं और आमतौर पर समय के साथ सही हो जाते हैं। अगर इनमें से कोई भी साइड इफ़ेक्ट आपको परेशान कर रहा हो तो अपने डॉक्टर से बात करें। वे साइड इफ़ेक्ट की रोकथाम करने के या उनको कम करने के तरीके बता सकते हैं। अगर आपको उठने में कठिनाई हो या पेट या आंतरिक विकार हो तो यह दवा लेने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श करें। अगर आप कब्ज से पीड़ित हैं तो यह दवा इस स्थिति को बिगाड़ या खराब कर सकती है। अगर आपको इससे एलर्जी है या आंतों या पित्त नलिकाओं में ब्लॉकेज है तो Colsenat 3.75 oral suspension mango sugar free का इस्तेमाल नहीं किया जाना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।